तो आज हम बात करेंगे भाई, पोके के जो फोन होते हैं, उनको आपको अब 2023 में बाई नहीं करना चाहिए, चाहिए वो पोको X3 Pro हो, या विर पोको F4 हो, या विर पोको X5 Pro हो, क्यों ना हो, क्योंकि पोको X5 Pro जो अभी मार्केट में नहीं आया है, बट यह जो डिवाइस है यह है, पोको X3, यह X3 Pro नहीं है, X3 Pro जो था भाई, आपको पता होगा, मेरा एक महीनी पहले, डैड हो चुका, वो सर्विस सेंटर में है, और आपको यह भी पता होगा, अगर आप मेरे चैनल को फोलो करते हैं, तो मेरे पोको X3 डिवाइस भी है, तो यह है मेरा पोको X3, और आपको, अगर आपको बिलीव ना रहो तो भाई, यह देखना, यह मेरा पुराना वाला फोन है, जिस पर कि मैंने लेदर वाला स्किन लगाया था, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, जिस पर मैंने स्किन वगरा चराया था, और मैं पोको X3 की भी वीडियो बनाता थ यह मैं आपको बताने वालों क्या दिक्कत आई, और पोको F3 GT वो भी आपको बता को, वो डिवाइस भी मेरे पास था, उसको मैंने सेल कर दिया, क्योंकि वो हीट वगरा होता था, थोड़ा बहुत, और उसमें भी एक दोबर दिक्कत आई, वो क्या है, वो भी मैं बात करू बट भाई, देखो, comment section में जरूर बताना, अगर आपको बाइप, पोको कर डिवाइस है, आपको ओडिक्कत आई नहीं आई, comment section में जरूर बताना, बाकी क्या होताने, कावी सारे लोग ये बोलते है, मैं इस ट्रैप की वीडियो इसलिए बनाता हूं, कि मेरे को views मिल सोके, बाई मैं क्यूं बनाऊंगा विडियो के ने मैं तो पब्लिक को अवेर करने के ने वीडियो बना रहा हूं कि आप आगे ये 2023 में ऐसी गलती ना करो पोको के फोन ना खाली तो में कोई दुस्मने नहीं पोको के फोन से कि पोको फोन ऐसे वैसे बड़ जो कमपनी करती है उससे दिक्कत है देखो ये वीडियो जो फेसके बनाई जाती है बट भाई देखो मेरा प्रोपर कोई सेटप वागर नी है अब ए टम लगाए दो से तीन में नहीं था चलो कोई नी भाई Guaranti मी नहीं था बट डैट जो वो उटमेटीक ली हऊँआ मेरी गलती से नहीं हुआ तो everytime कमपनी को कु यह मेरा फॉन देखो इसके अंदर अभी मैंने फिलाल लेटिस्ट देखो पहले यह मेरा क्या था यह अपडेट आरा कहा है इसके अंदर 13.0.1.0 इस अपडेट को इस टॉल करने के बाद कावी सारे लोगों को यह मेर को दिखकर दिया यह बाइए मेरे टेली ग्राम पे मालो या इस्टाग्राम पे मेरे को कावी सारे लोगों ने बोला कैमरे से लेटेट प्रोलम आप Poco X3 Pro की जो वीडियो को उसमें कमेंट सेक्शन में जूर देखना Poco X3 के जो भी यूजर होंगे उन्होंने यह जरूर बोला होगा कि उनका कैमरा यहां पर नहीं चला देखो यहा इलकुर रिकमेंड नहीं करूंगा कि अब Poco का फोन लो 2030 के अंदर जम भाई मैंने Poco X3 लिया था और Poco X3 Pro लिया था बाई मैं काफी यह था खुस था कि यह फोन यह फोन काफी बढ़िया था इसके अंदर 128 था गेमिंग के निये भी यह जाना जाता था बैटरी की काफी अ काफी सार लोगों से मैंने पूछा कि आपका फोन गए है तो आपने क्या बोला उन्हें बोला वारंटी खतम है वह मदरबोर्ट चेंज करने के पैसे मांग रहे हैं जो कि 18-18 बोला 8-10,000 रुपए होते हैं तो भाई मैं उतना पैसा क्यों दू तो मैंने लोकली ठीक करवान के ने दिया बट वो ठीक नहीं हुआ पोको एक्सरी प्रो अब यह है पोको एक्सरी अब इसके अंदर जैसे कि मैंने बोला कि देखो इसके अंदर कैमरा खराब हो चुका है कैमरा यह नहीं चला तो यह है मदरबोर्ट का इसू अब इसकी भी वारंटी खतम हो चकी है अब क पोको एकसी रिपेक को जो मदरबोर्ड के प्रोलम थी वह काफी सारे लोगों को हो रही थी इस विए से उन्होंने एक्षन लिया और सिक्समंत की वरंटी बढ़ा दी बट उसके बावजोद भी जिनका फोन वरंटी में वह भी ठीक करके नहीं दे रहें उनके में बता दे रह हिए था उनको फोन रिपेलेस करके पोको एकस फाइब प्रो प्रो दे दिया था यह रेड़ेमी नूट 11 था और रेड़ेमी नोट Ah सुर्ड पोडर फाइब दोनों सेम थे इस वएस मैंने पोको का वह वाला इडिवाईस नहीं लिया क्योंकि दोनों में सेम ही अप डेट अ करके एक दोगा रिचर्ट किया वो चल रहा है लेकिन अब यह डिवाइस है इसके अंदर भी देखो यह दिक्कत आ रही है कि यह कैमरा उपन किया यह देखो तो फ्रेंट कैमरा यह चालू यहां पर नहीं हो रहा है तो देखो अब यहां पर इनका नया फोन आ है रेडमी के स्मार्ट फोन है यह देख सकते हैं यह है रेडमी नोट 7S अब रेडमी नोट 12 प्रो चल ला और यह 7 सीरीज का फोन है इसमें आस तक कोई भी दिक्कत नहीं है यह रेडमी नोट 7S है और इसको मैं आस तक यूज कर रहा हूँ रूट कस्टमरों फलाना डिंका सब क कुछ किया कोई भी दिक्कत नहीं है और यह मेरा फोन आस तक वर्किंग कंडिशन में कोई दिक्कत नहीं है बट यह पोको वाले भाई एक से डेड़ साल में इन्होंने रंग दिखा दिया तो भाई देखो आप भाई मैं यह नहीं कर रेडमी के फोन लो आप कोई भी फोन बट भाई मेरा पोको से विश्वास उड़ चुका है आप पोको के डिवास नहीं लो 2030 में तो ही ठीक है क्योंकि पोको X5 प्रो आया भाई उसको आप ले लेते हो इन फ्यूचर भाई हो सकता वो भी खराब हो जाए कंपनी फिर कुछ एक्सन ना ले क्योंकि फोन कोई ले थ अठारा जार रुपए का पोको X3 प्रो था और वो चल के भाई एक साल भादी वो खराब होगे अब उसको कुछ भी नहीं हो सकता अब मिरको नया फोन लेने पड़ेगा तो आपको कितना बुरा लगेगा अठारा जार रुपए का आपने पहली पार फोन लिया वो भी खरा अब हो गया तो क्या ही करें तो बस इस वाई से मैं अवेर कर रहा हूं वाई देखो अगर आप 2023 में पोको का कोई फोन लेना वाले हो तो भाई मेधितब से कोई सजेसन नहीं है क्योंकि मैंने पोको X3 प्रो लिया ता मैंने काफी सारे लोगों को बोला था फोन लेलो काफी को इनके company के अच्छे है बट company यार जब कुछ खराब हो जाता है तो उसको सही तरह से नहीं कर रही है यह चीज़ दिखकत है Poco के भाई Poco X3 जो X2 था उसका camera dead हुआ Poco X3 का front camera dead हो गया Poco X3 पूरा ही dead हो गया अब Poco X4 Poco X4 जो है वह चल रहा है कि वह rebrand किया हुआ Redmi Note 11 Pro 5G का इस वज़े से और Poco F4 जो आया है उसमें तो कोई update ही नहीं देते कि उनको डर है कि फोन dead ना हो जाए वह अलग बात है और Poco X5 प्रो जो आया भी इंडिया के निया उसका तो कुछ अता-पता नहीं है किस तरह से चलेग तो आपको कितना बुरा लगेगा मेरा phone जो एक मेने से ऐसी पढ़ा हुआ है कुछ ठीक नहीं हुआ अब यह जो phone है इसका भी भाई मैंने काफी सारे लोगों से पूछा कि क्या दिक्कत है तो सब नहीं बोला भाई इसमें motherboard का दिक्कत है और इसका कोई solution नहीं है तो आप द मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ कि मेरा Poco X3 Pro भी खराब पड़ा हुआ है तो अब मैं ट्राइ कर रहा हूँ कहीं से मिल जा और मेरा भाई मैं हाकिकत बता हूँ मेरा मन नहीं है क्योंकि यह जो phone है Poco X3 Pro कि मैं बता रहा हूँ मैं Poco X3 Pro लेने जाऊँगा second hand भी तो मेरे को 10 से 12,000 रुपे मिलेगा और मेरे को यह डारा की 10 से 12,000 रुपे लागा कि मैंने एक वीडियो बनाने के दुबारा फोन लिया एक मैने बाद दो मैने वो डैड हो गया तो फिर क्या होगा मेरे पैसे तो चले जाएंगे मैं सिर्फ आपके नहीं फोन ले सकता ले लो बट काफी सारे लोगों ने बोला कि नहीं मतलो भाई तो मैने इस वैसे नहीं लिया तो बाकी मैं ट्राइ करूंगा इन फूचर कुछ होता है नहीं हो तो बाकी मैं रिक्मेंट नहीं करता भाई पोको का फोन लेने के नहीं तो बहुत सारी ग्यान की बाते होगे I hope आपको समझ में आगए क्या करना नहीं करना बाकी आपकी मर्जी आपको पैसा जो लेना है वो लो मैं मने नहीं करूंगा बट जो मेरे साथ हो रहा रहा जो बाकी सारे लोगों के साथ हो रहा वो मैं आपको बता दिया आपको जो करना है वो करो बाकी तो यार मेरे तरफ से भाई ना है भाई हम ना ही लो तो ठीक है बाकि आपकी मर्जी बाकि यहीं इन्फोमिशन थी अगर आपको कुछ बूस्ट लिपसे रहा है या कुछ बोलना कमेंट सकते हैं बोल सकते हो बाकि आप राइ भी दे सकते हो बाकि तो हम बिलेंगे नेक्स वीडियो जब तक करें जे जब हिं जबार